जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा इलाके में आतंकवादियों से एनकाउंटर में देश को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। देश के पांच वीर सपूतों ने अपने प्राणों का बलिदान कर दिया है। दो दिन चली मुठभेड़ में पांच आतंकवादी मारे गए, जबकि पांच जवान शहीद हुए हैं। इनमें तीन जवान सेना के हैं, जबकि दो जवान पुलिस के हैं। जम्मू कश्मीर से आई है देश के लिए ये दुख भरी खबर। पांच आतंकवादियों का तो सफाया हुआ है, लेकिन इसके लिए हमारे पांच जवानों को देना पड़ा सर्वोच्च बलिदान। सेना के पांच जवान शहीद हो गए हैं। एनकाउंटर में सेना के जवान अशरफ राथर, नायक रंजीत खोलका शहीद हुए, जबकि पुलिसकर्मी दीपक थुसू और मोहम्मद यूसुफ भी शहीद हो गए हैं। आतंकवादियों के खिलाफ कुपवाड़ा पुलिस और सेना और सीआरपीएफ की संयुक्त टीम ने अभियान चलाया था। दो दिन तक चली मुठभेड़ में पांच आतंकवादियों का सफाया कर दिया गया। सात आठ आतंकियों के एलओसी पार करके घुसने की जानकारी मिली थी। अधिकारियों ने कहा कि नियंत्रण रेखा पार करने के बाद आतंकवादी घाटी में मौजूद अपने साथियों से मिले और उन्हें कुपवाड़ा की तरफ जाते वक्त पुलिसकर्मियों ने देख लिया। एक मस्जिद में छिपे आतंकवादियों ने जंगल की तरफ भागना शुरू कर दिया, लेकिन सुरक्षा बलों ने कल सुबह उनमें से चार को मार गिराया। अधिकारियों ने कहा कि पांचवां आतंकवादी कल शाम मारा गया और हमारे पांच जवान भी इसमें शहीद हो गए।
ये है ABP News आपको रखे आगे।